नमस्कार दोस्तों, आज हम कक्षा दसवीं के पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त चयनित मुहावरे करेंगे। यह मुहावरे बोर्ड के एग्ज़ाम में आएँगे ही आएँगे और आपको बोर्ड एग्ज़ाम देने से पहले इन्हें करके जाना है। फर्स्ट, छोटा मुँह बड़ी बात, बहुत बढ़ चढ़कर बात करना। छोटे होने के बावजूद वह अपने से बड़ों को सीख देता रहता है, इसे कहते हैं छोटा मुँह बड़ी बात। सेकंड, प्राण सूख जाना, बहुत डर जाना। शेर को सामने देखकर शिकारी के प्राण सूख गए। थर्ड, हँसी खेल होना, सामान्य कार्य होना। अंतरिक्ष में यात्रा करना हँसी खेल नहीं है। चौथा, ऐरा गैरा नत्थू खैरा, कोई भी साधारण व्यक्ति। आजकल ऐरे गैरे नत्थू खैरे भी कार खरीदने लगे हैं। पांचवा, आँख फोड़ना, रात दिन मेहनत करना। सफलता प्राप्त करने के लिए आँखें फोड़नी पड़ती हैं। छठा, खून जलाना, बहुत परिश्रम करना। इंजीनियर अपना खून जलाकर देश में नए नए पुलों का निर्माण करते हैं। सातवां, सबक लेना, सीख लेना। महात्मा गांधी के विचारों से प्रत्येक व्यक्ति को देशभक्ति का सबक लेना चाहिए। आठवां, सूक्ति बाण चलाना, नीति परक बातें कहना। छोटी सी बात पर दीदी मुझे सूक्ति बाण चलाने लगी। नौवां, जिगर के टुकड़े टुकड़े होना, उत्साह समाप्त होना। बड़ी मेहनत से बनाया हुआ प्रोजेक्ट जब कहीं खो गया तो मेरे जिगर के टुकड़े टुकड़े हो गए। दसवां, जान तोड़ मेहनत करना, अत्यधिक परिश्रम करना। मजदूर सड़क का निर्माण शीघ्रतापूर्वक पूरा करने के लिए जान तोड़ मेहनत कर रहे थे। इलेवेंथ, बूते के बाहर, सामर्थ्य के बाहर। हमें अपने बूते के बाहर खर्च नहीं करना चाहिए। तेरह, दबे पांव आना, चुपके धीरे से आना। शेर दबे पांव अपने शिकार पर झपटता है। चौदह, प्राण निकलना, बहुत डर जाना। रास्ते में चार बदमाशों को अपनी ओर आता देख मेरे प्राण निकल गए। पंद्रह, सिर पर नंगी तलवार लटकना।
हर समय खतरा मंडराते रहना। अपहरणकर्ता को यह पता चलते ही कि उसके बारे में पुलिस को सूचना मिल गई है और वह किसी वक्त उसे पकड़ने के लिए आ सकती है, उसे लगने लगा मानो उसके सिर पर नंगी तलवार लटक रही हो। सोलह, आड़े हाथों लेना, कठोरता दिखाना। शाम के झूठ बोलने पर माँ ने उसे आड़े हाथों लिया। सत्रह, घाव पर नमक छिड़कना, पहले से दुखी व्यक्ति को और अधिक कष्ट पहुंचाना। गरीब व्यक्ति का उपहास कर तुम उसके घाव पर नमक छिड़क रहे हो। अठारह, दिली हमदर्दी होना, दिल से सहानुभूति होना। राम की महत्वपूर्ण पुस्तक गुम होने पर मुझे उससे दिली हमदर्दी हुई। उन्नीसवा, दिल मज़बूत होना, हिम्मत वाला होना। अनेक कठिनाइयों में भी वह विचलित नहीं हुआ, उसने अपना दिल मज़बूत रखा। बीस, तीर मारना, लक्ष्य साधना। अधिक सफ़र करके भी तुमने कौन सा तीर मार लिया? इक्कीस, तलवार खींच लेना, लड़ने के लिए तैयार होना। शत्रु का आक्रमण होते ही पृथ्वीराज चौहान ने अपनी तलवार खींच ली। बाईसवा, टूट पड़ना, एकदम से भीड़ का अधिक संख्या में एकत्रित होना। दुर्घटना स्थल पर लोगों की भीड़ टूट पड़ी। तेईस, दिमाग होना, अपने को बहुत समझना या घमंड होना। अच्छे अंक प्राप्त होने पर रमेश को दिमाग हो गया है। चौबीस, नौमिश नामो निशान मिटा देना, पूर्णतः समाप्त कर देना या अस्तित्वहीन कर देना। अहंकार व्यक्ति का नामो निशान मिटा देता है। पच्चीस, एक चुल्लू पानी देने वाला, थोड़ा सा सहारा देने वाला। उसने तो सभी रिश्तेदारों से बैर कर लिया हुआ है, अतः मरते समय उसे किसी ने एक चुल्लू पानी भी न दिया। छब्बीस, दीन दुनिया से जाना, किसी काम का न रहना। जिसने दूसरों को सताया था, दुखी किया, वह व्यक्ति मानो दीन दुनिया दोनों से गया। सताइस, सिर फिरना, अकेले अकल ठिकाने न रहना।
लॉटरी का धन मिलते ही उसका सिर फिरने लगा। अट्ठाईस, अंधे के हाथ बटेर लगना। मूर्ख व्यक्ति को अचानक से कोई महत्वपूर्ण वस्तु मिलना। आकाश बहुत मेहनत करने के बावजूद फेल हो गया, जबकि रवि सारा साल खेलने के बावजूद कक्षा में प्रथम आया। इसी को कहते हैं अंधे के हाथों बटेर लगना। तीस, दांतों पसीना आना। बहुत मुश्किल काम करना। उसे बड़े पत्थर को रास्ते से हटाने में उसे दांतों पसीना आ गया। इकतीस, लोहे के चने चबाना, बहुत कठिन कार्य करना। देश की सर्वोच्च प्रतियोगिता परीक्षा में सफल होना लोहे के चने चबाने जैसा है। बत्तीस, आंधी रोग होना, कुछ भी समझ न आना। परीक्षा के दिनों में पढ़ते पढ़ते आंधी रोग हो जाता है। तैंतीस, खून करना, मारना या असफल करना। मेरी आकांक्षाओं की पूर्ति न करके उसने मेरी उम्मीदों का खून कर दिया। चौंतीस, बेसिर पैर की बातें करना, तर्कहीन और असंगत बातें करना। रवि चोरी करते हुए पकड़ा गया। पुलिस द्वारा पूछे जाने पर वह बेसिर पैर की बातें करने लगा। पैंतीस, पापड़ बेलना, बहुत प्रयास करना। सत्ता प्राप्त करने के लिए नेताओं को बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। छत्तीस, आटे दाल का भाव मालूम होना, असलियत का पता चलना। परिवार के साथ रहकर आकाश बहुत ऐश से रहता था, परंतु जब से वह अलग हुआ है उसे आटे दाल का भाव पता चल गया है। सैंतीस, जमीन पर पांव न रखना, अत्यंत प्रसन्न होना। प्रतियोगिता परीक्षा में अपने प्रथम स्थान प्राप्त करने की सूचना पाकर आकांक्षा के पैर जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। अठतीस, प्राणांतक परिश्रम करना, बहुत मेहनत करना। परीक्षा में सफल होने के लिए उसने प्राणांतक परिश्रम किया। उनतीस, मुद्रा कांतिहीन होना, चेहरे का रंग उड़ जाना। अपराध साबित होने पर सोमेश की मुद्रा कांतिहीन हो गई। चालीस, नरम पड़ना, विनम्र होना। झूठ बोलने के कारण पहले तो पिताजी ने सुरेश को बहुत डांटा, परंतु अंतिम असलियत का पता चलते ही वह नरम पड़ गए।
इक्यालीस, नज़रें बचाना, छुपने की कोशिश करना। चोर सबसे नज़रें बचाता हुआ मकान में घुस गया। बयालीस, पैसे पैसे को मोहताज होना, अत्यंत गरीब होना। जब साहिल अमीर था तो बहुत घमंड दिखाता था, परंतु कारोबार में भारी नुकसान होने के कारण पैसे पैसे को मोहताज हो गया। तिरालीस, घर में लक्ष्मी आना, धन संपत्ति का आना। नई दुल्हन के घर में आते ही जैसे घर में लक्ष्मी आ गई। चौवालीस, जी ललचाना, लालच करना या मुँह में पानी आना। गुच्छे पर लटके अंगूरों को देखकर लोमड़ी का जी ललचाने लगा। पैंतालीस, नतमस्तक होना, सम्मान करना। पिताजी ने मुझे कठिनाई को दूर करने का एक ऐसा रास्ता सुझाया कि उनकी युक्ति के आगे मैं नतमस्तक हो गया। छियालीस, गिरह बांधना, गांठ बांधना या अच्छी तरह समझ लेना। महापुरुषों की बातों से गिरह बांधने से हमारा जीवन सफल होता है। अड़तालीस, लगती बातें कहना, हृदय को चुभने वाली बातें करना। मेरे मित्र ने मुझसे ऐसी लगती बातें कही कि मेरी हिम्मत ही टूट गई। उनतालीस, सोए से भागना, दूर रहने का प्रयास करना। चौदह साल की सजा भुगतने पर वह इतना सुधर गया कि जुर्म के साय से भी भागने लगा। पचास, सिर फटना, सिर पर बहुत चोट लगना। पुलिस द्वारा किए गए लाठीचार्ज से अनेक व्यक्तियों के सिर फट गए और अनेक घायल हुए।